Hello guys, welcome back to our YouTube channel Agriculture and GK. Myself Anjali Namdev and today we are discuss about cultivation of linseed. So हम आज linseed के बारे में डिस्कस करेंगे और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या आप हमारे चैनल में नए हैं तो उस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यदि आप ICAR, JRF, ASRB, NET, SRF, ARS exams की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप अपनी प्रिपरेशन हमारे साथ स्टार्ट कर सकते हैं, जिसमें आपको कोर्स का प्राइस वन थाउजेंड रुपीज़ दिया जाएगा, कंप्लीट सिलेबस रहेगा, मॉक टेस्ट आपको प्रोवाइड किया जाएगा और आपको अदर एग्रीकल्चरल एग्जाम्स में भी आपको हेल्प प्रोवाइड की जाएगी। If you are interested then contact this number which is show in screen. So आप हमारे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करें यदि आप कोर्स को परचेज करना चाहते हैं। सो, हम स्टार्ट करेंगे linseed के बारे में। इसका जो बोटेनिकल नेम है वो होता है लाइनम ओसीटेसिमम। ठीक है, इसका बोटेनिकल नेम लाइनम ओसीटेसिमम होता है। इसका जो क्रोमोसोम नंबर होता है वो होता है two N is equal to thirty, N is equal to fifteen होता है। ठीक है, बेसिक नंबर इसका N is equal to fifteen होता है। जो ये फैमिली लीनेसी फैमिली से ये बिलोंग करता है। इसका ओरिजिन है अफगानिस्तान। इसका ओरिजिन क्या है? अफगानिस्तान इसका ओरिजिन है। It is called old world fibre के नाम से भी इसको जाना जाता है, ओल्ड वर्ल्ड फाइबर के नाम से। Of late in India it is use primary for oil seed. हमारे इंडिया में इसको बहुत ज़्यादा ऑयल सीड क्रॉप के रूप में यूज़ किया जाता है। linseed फाइबर, हम इसको बोल सकते हैं, क्वेश्चन आता है कि fibre of linseed is equal to क्या होता है, तो linseed का जो फाइबर होता है वो होता है फ्लैक्स, उसको हम बोलते हैं फ्लैक्स बोला जाता है। सो linseed फाइबर और flax first of the vegetative fibres spun to cloths. ठीक है, ऑयल इन सीड, जो सीड में क्या होता है, इसका ऑयल होता है, वॉज यूज ओनली लेटर, बाद में इसका यूज़ किया जाता है। When grow for fibre called as fibre flax, जब हम इसे फाइबर के लिए ग्रो करते हैं तो इसको फाइबर फ्लैक्स कहते हैं। When identify for oil oil then, ठीक है, ऑयल के लिए oil flax, seed flax, linseed. और इसका जो खाने जाने वाला भाग रहता है वो होता है लिनोला। इसका जो एडिबल linseed होता है वो होता है लिनोला। सो आप इसको अच्छे से का edible linseed is known as, so आपका आंसर क्या होगा? लिनोला। फिर हमारा नेक्स्ट है इंपॉर्टेंस ऑफ linseed. linseed का इम्पोर्टेंस क्या, आप तो ये तो इमेज आपको दिख रही है, ये linseed crop है ना। सो इम्पोर्टेंस क्या हो सकता है इसका? It is primarily considered for fibre. Fibre के लिए इसको कंसिडर किया जाता है, जिसे हम बोलते हैं flax. In India primary for oil seed, जो इंडिया में इसको बहुत ज़्यादा ऑयल सीड के लिए ग्रो किया जाता है। एंटायर प्लांट है यूजेज जो उसका पूरा प्लांट रहता है, यूजेज रहता है इसका। ऑयल जो रहता है 80% जो ऑयल रहता है इसका वो इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए यूज़ होता है। Oil cake good for milch animal, जो इसका जो ऑयल केक होता है ना, जो ऑयल केक होता है वो milch animal, milch animals means दुधारू पशु भी बोलते हैं हम हिंदी में। इसके साथ साथ तो मैन्योर में भी इसका यूज़ किया जाता है ऑयल केक का। फिर स्टम यील्ड गुड क्वालिटी जो रहती है, जो स्टम की यील्ड की गुड क्वालिटी फाइबर रहता है उसको हम बोलते हैं linen. Having strength and durability, इसकी जो स्ट्रेंथ होती है अच्छी। सो फाइबर्स आर जो, अ, क्या कहते हैं फाइबर है वो लस्टीरियस लस्ट्रस भी होता है, blend well with wool silk and cotton, ठीक है। ये लस्ट्रस होता है, जाए जैसे हम इसको भी मोड़ सकते हैं, बैंड कर सकते हैं। सो इस टाइप का ये फाइबर जो linseed का होता है वो होता है, ठीक है। फिर हम बात करेंगे क्लाइमेट का, क्लाइमेट कैसा रिक्वायरमेंट होती है इसकी। सो क्लाइमेट जो है वो मॉडरेट टू कूल टेम्परेचर, इसके लिए वेजिटेटिव के लिए आप बोल सकते हो कि हाँ इसको मॉडरेट से कूल टेम्परेचर इसको रिक्वायरमेंट होता है। फिर हम बात करेंगे सॉइल, सॉइल कैसी रिक्वायर होती है। सॉइल जो रहती है इसमें सैंडी और आप पुअरली ड्रेन सॉइल को छोड़ के सारी सॉइल जो सॉइल होती है इसमें यूज़फुल होती है। लाइक आप बोल सकते हो clay loamy, silty loamy, clay, silty clay, ये आपकी बहुत बेस्ट सॉइल होती है। आपको पीएच जो रहता है 5 से 7 ज़रूरी रहता है, लेकिन यदि एसिडिक रहता है तो मोर सुटेबल रहता है। एसिडिक में भी सुटेबल रहता है, जैसे एसिड की रेंज होती है 6.0 है ना, लेकिन जो ऑयल कंटेंट होता है वो क्या हो जाता है इस कंडीशन में डिक्रीज हो जाता है, कम हो जाता है। लेकिन उसके अलावा क्या हो जाता है, आयोडीन बढ़ने लगता है ना अंडर सलाइन कंडीशन में। सो आप इसको भी देख सकते हो। सो देख रहे हो आप यहाँ पे कि जो सॉइल है इस पे क्या बोल रहे हैं, सॉइल के लिए आपको variety of soil except sandy poorly drained soil है ना, इसको आपको एक्सेप्ट करना चाहिए, छोड़ना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए। Well drained well fertile soil होनी चाहिए, medium heavy soil, silty loamy, clay loamy, silty clay और वेस्ट होती है। सॉइल पीएच की बात करोगे तो इसके लिए सॉइल का पीएच 5 से 7 इनफ है ना। एसिड रेंज 6.0 वो भी बहुत सुटेबल रहता है, लेकिन उससे क्या होता है ऑयल रेंज जो ऑयल कंटेंट होता है वो डिक्रीज होने लगता है और जो आयोडीन रहता है वो सेलाइन कंडीशन में वो बढ़ने लगता है ना। सो हमको 5 से 7 पीएच को लेना चाहिए। फिर हम बात करेंगे सोइंग टाइम की, तो सोइंग टाइम हम इसको अक्टूबर से नवंबर में कर देते हैं ना, 15 अक्टूबर से आप 15 नवंबर तक कर सकते हो। ये देखो इमेज दिख रही है आपको, ये है linseed है ना। उसके बाद हम बात करेंगे सीड रेट, तो सीड रेट यदि स्मॉल साइज़ का है तो 20 से 50 किलोग्राम है ना पर हेक्टेयर, और यदि वो बोल्ड सीड है मतलब कि मोटा है तो 50 किलोग्राम पर हेक्टेयर इसकी सीड रेट रखते हैं। फिर हम बात करेंगे स्पेसिंग की, तो स्पेसिंग इसको दी जाती है 20 से 30 और 10 से 7 से 10। जो 20 से 30 होती है वो रो टू रो होती है और प्लांट टू प्लांट होती है 7 से 10 सेंटीमीटर। फिर आता है आपका depth of sowing. Depth of sowing कितना रखते हो, बुवाई की गहराई 2 से 3 सेंटीमीटर इनफ रहता है। Shallow seeding for is good रहता है। सीड ट्रीटमेंट आप किससे कर सकते हो, आप आपको सीड को सोइंग करने के पहले आपको क्या करना होगा, सीड ट्रीटमेंट करना होगा। और आप उस सीड को किससे ट्रीट कर सकते हो, आप फंजीसाइड से कर सकते हैं ना। फिर हम नेक्स्ट बात करेंगे वैरायटीज़ की। सो वैरायटीज़ जो आती है ना, वैरायटीज़ इसके लिए राइस फैलो की यदि बात करें उस कंडीशन में तो आपका होता है R five hundred fifty two variety ज़रूरी रहती है। फिर रेनफेड कंडीशन में बात करें तो उसके लिए वैरायटी सुटेबल है किरण और शीतल। फिर फॉर बोथ रेनफेड और इरिगेटेड सिचुएशन में असम में, बिहार, वेस्ट बंगाल, पंजाब में सुब्रा और हिमालयनी वैरायटी इज़ सुटेबल। फिर हमारी आती है नेक्स्ट न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट। हम न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं? एन पी के फर्टिलाइज़र हम देंगे तो sixty ratio forty ratio twenty kilogram per hectare के रेश के रेट में हम उसको फर्टिलाइज़र्स अप्लाई करते हैं। फिर हमारा जो नेक्स्ट है वो है वीड मैनेजमेंट। सो वीड जो रहता है, क्रॉप वीड कॉम्बिनेशन जब होने लगता है वो होता है 20 से 45 दिन डेज आफ्टर सोइंग के बाद आपको क्या दिखने लगता है, क्रॉप वीड कॉम्पिटिशन देखने लगता है ना। तो हमें इसके लिए क्या करना चाहिए, होइंग कर देनी चाहिए या हैंड बीडिंग कर दे, है ना। और यदि हमको हैंड बीडिंग नहीं करना है, हम सोचे केमिकल का यूज़ करें, तो हम हर्बिसाइड का यूज़ कर सकते हो, पी पी ई ना, प्री प्लांट इमरजेंस। सो आप क्या प्री, ठीक है, so fluchloralin at the rate one kilogram पे कर सकते हो, प्री इमरजेंस में कर सकते हो। मैं ये आपको दिखा रहा है मैथाबेंजोथ्यूरम है ना, वन किलोग्राम के रेट में। पोस्ट इमरजेंस में आप क्या कर सकते हो, डाइक्लोरोफॉफ मिथाइल कर सकते हो at the rate zero point seven kilogram at thirty days after sowing में आप इसको दे सकते हो। फिर हम बात करेंगे डिजीज़ मैनेजमेंट की। सो डिजीज़ मैनेजमेंट, इसका जो डिजीज़ है आपको डिजीज़ के कैसा पूछेगा, आपको कॉजल ऑर्गेनिज्म पूछेगा, है ना। कॉजल ऑर्गेनिज्म पूछ देगा तो आप बताओगे किसका ये है ना। सो आपको ऐसा पूछ सकता है। तो रस्ट डिजीज़ है सबसे पहले हमारी जो है रस्ट है, इसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म है वो है मेलापसोरा, मेलामसोरा लाइनी, ठीक है। अब हम इसको देख रहे हो आप लोग, डिजीज़ रस्ट कैसे लगती है, जंग टाइप में लग जाती है। तो ये आपकी जो लीफ है, लीफ में क्या हो जाते हैं, रस्ट इस टाइप के आपको दिखाई देने लगते हैं स्पोर्स। फिर मैनेजमेंट आप बात करोगे कि इसका मैनेजमेंट कैसे कर सकते हैं, तो मैनेजमेंट करने के लिए destruction of plant debris from the disease field. क्या होगा, हम जो प्लांट्स से डिजीज़ लगी हुए प्लांट्स हैं उनको हम क्या कर दें, डिस्ट्रक्ट कर दें, ख़त्म कर दें। या सीड ट्रीटमेंट करें हम लोग ऑक्सी कार्बोक्सिन से, हम सीड ट्रीटमेंट करके भी इस डिजीज़ को रोक सकते हैं। स्प्रे कर दें फंजीसाइड से, लाइक हो गया ऑक्सीथिन डेरिवेटिव, डाइथेन, एम फोर्टी फाइव, क्यूमेनल, इसका हम स्प्रे कर सकते हैं फंजीसाइड में यदि आपको रस्ट डिजीज़ देखने को मिलती है। फिर हम बात करेंगे फ्यूजेरियम विल्ट। अब आप देख रहे हो यहाँ पे फ्यूजेरियम विल्ट है ना, इमेज में आपको दिखाई दे रहा है। इसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म होता है वो है फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम, फ्यूजेरियम स्पीसीज लाइनी, ठीक है। इसका ये कॉजल ऑर्गेनिज्म होता है। कॉजल ऑर्गेनिज्म आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा हर क्रॉप का। फिर आप बात करोगे डिजीज़ का, मैनेजमेंट की बात करें तो हमें क्या करना चाहिए, हर तीन साल में हमको क्रॉप रोटेशन अपनाना चाहिए। एटलीस्ट तीन साल तक हमको क्रॉप रोटेशन लेना चाहिए, है ना। सीड ट्रीटमेंट कर सकते हैं आप, तो सीड ट्रीटमेंट तो आप करेंगे ही करेंगे। आप थायरम से कर सकते हो, कार्बनडाजिम से कर सकते हो, 2.5 ग्राम पर किलोग्राम सीड रेट से आप क्या कर दोगे, सीड ट्रीटमेंट करोगे। फिर बात आती है सॉइल ड्रेंचिंग। आप सॉइल ड्रेंचिंग कैसे कर सकते हो? सॉइल ड्रेंचिंग आप कार्बनडाजिम से कर सकते हो 0.1% में, सी ओ सी में at the rate two zero point two five percent पे। फिर हमारा आता है जो नेक्स्ट है आपकी पाउडरी मिल्ड्यू। जो पाउडरी मिल्ड्यू डिजीज़, अब पाउडरी मिल्ड्यू तो आपको पता है कि क्या हो जाता है, जो स्टम हो गया या ब्रांच हो गया, लीफ में पाउडरी फॉर्म में आपको क्या दिखने लगते हैं, उस पर पाउडर्स लाइक दिखने लगता है ना। तो इसका जो कॉजल ऑर्गेनिज्म होता है उसका होता है ओडियम, ओडियम लाइनी, ठीक है। जब आपको ऐसा दिखने लगे तो आप इसको कैसे, आप इसको मैनेजमेंट कर सकते हो। आप मैनेजमेंट करोगे बिटेबल सरफेस सल्फर से एट द रेट थ्री परसेंट पे, कैराथीन से ज़ीरो पॉइंट टू परसेंट से आप इसका क्या कर सकते हो, मैनेजमेंट कर सकते हो पाउडरी मिल्ड्यू डिजीज़ का। फिर बात करें यील्ड की, तो इसकी यील्ड है 12 टू 18 क्विंटल पर हेक्टेयर। इसकी यील्ड जो है 12 टू 18 क्विंटल पर हेक्टेयर। अब इसमें एक प्रोसेस होती है रेटिंग। इसमें कौन सी प्रोसेस होती है, रेटिंग प्रोसेस होती है। ये प्रोसेस होती है, it is a process of treatment of stalk for final fibre extraction. That means जब फाइनल फाइबर हमको एक्सट्रैक्ट करना होता है तब इस प्रोसेस को किया जाता है। और ट्रीटमेंट किस पे किया जाता है, स्टॉक का ट्रीटमेंट किया जाता है। अब इसकी प्रोसेस क्या है, रेटिंग की प्रोसेस, उसको हम देखेंगे। जो linseed स्टॉक होता है, स्टॉक मीन्स हम बोल सकते हैं उसको एक तरीके से स्टम, उसको चॉप्ड कर देते हैं at the at top end में। एंड से हम उसको क्या करेंगे, चॉप्ड कर देंगे, गाइड इन स्मॉल बंडल, और उसको क्या कर देंगे, स्मॉल बंडल बना लेंगे, है ना। And then shifting in available water source, जहाँ पे पानी का हमको सोर्स मिलता है हम उधर पे उसको क्या कर देंगे, एक जगह से दूसरे जगह पर शिफ्ट कर देंगे। फिर जो स्टॉक होगा, स्टॉक को हम टाइड कर देंगे। टाइड मीन्स होता है बांधना, हम उसको बांध देंगे। Allowed to remain immersed in water till retting is completed. So और उसको हम कहाँ पर रखेंगे, वाटर में उसको इमर्स करेंगे जब तक कि रेटिंग कंप्लीट नहीं हो जाती है, ठीक है। For uniform retting, uniform retting के लिए bundle should be turned by replacement. हमको क्या करना चाहिए, बंडल को रिप्लेस कर देना चाहिए upper layer to lower layer after two to three days. दो अब हमने उसमें पानी में रख दिया उसको, तो हम रेटिंग को कंप्लीट होने तक के लिए उसको रखे रहने देंगे, लेकिन हम क्या करेंगे, जो कुछ टाइम बाद हम उसको टर्न करते रहेंगे, टर्न कर देंगे रिप्लेसमेंट, अपर लेयर को लोअर लेयर में, लोअर लेयर को अपर लेयर में, ठीक है। तो ऐसे करके आप क्या करोगे, दो से तीन दिन बाद इस प्रोसेस को अप्लाई करोगे, ठीक है।
तो यहाँ पे आपका कंप्लीट होता है linseed crop. यहाँ था आपका Cultivation of linseed crop का। सो आपको यदि नहीं समझ में आता है तो आप वीडियो को बार बार देखो, बार बार उसको देख देख के समझने की कोशिश करिए। और यदि आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट रहता है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। और साथ साथ आप यदि हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे ज्वाइन होना चाहते हैं, डिस्कशन व्हाट्सएप ग्रुप में, सो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है व्हाट्सएप की, सो आप उससे हमारे व्हाट्सएप पे ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ आप वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। वीडियो कैसा लगा वो भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.